बहुत समय पहले की बात है, एक जादुई जंगल था जहां प्राकृतिक सौंदर्य और जादुई शक्तियों का संगम होता था। इस जंगल की एक खासियत थी, यहाँ के जानवर बोल सकते थे। हाँ, यह गजब का ज़ाबानी ज़ू था। जंगल में एक बच्चा शेर रहता था जिसका नाम शेरू था। शेरू का सपना था कि वह पूरे जंगल के सबसे बड़े और सबसे जादुई ज़ाबानी ज़ू के किसी सदस्य बने। एक दिन शेरू ने सोचा कि वह ज़ाबानी ज़ू में प्रवेश कैसे पा सकता है। उसने जंगल के वृक्षों से बातचीत की और पता किया कि ज़ाबानी ज़ू की प्रवेश की कुंजी एक जादुई फूल में छुपी हुई है। शेरू ने ज़ाबानी ज़ू की प्रवेश की कुंजी को पाने के लिए उस जादुई फूल की खोज में निकल पड़ा। शेरू की खोज में वह जंगल के हर कोने को चांदनी रातों में घूमा। उसने जद्दोजहद करते हुए जादुई फूल को ढूंढ निकाला। जब उसने उस फूल को हाथ में लिया तो उसमें ज़ाबानी ज़ू की प्रवेश की कुंजी आ गई। शेरू ने ज़ाबानी ज़ू में प्रवेश पाकर अपनी मंजिल प्राप्त की। वह वहां के जानवरों से मिलकर उनकी अजब गजब भाषा सीखता रहा। ज़ाबानी ज़ू में बातचीत करने से शेरू ने जंगल के सभी जानवरों की जुबान सीखी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि अगर हमें किसी महत्वपूर्ण लक्ष्य को पाना है तो हमें मेहनत और संघर्ष करना पड़ता है। शेरू की उम्मीद और उसकी मेहनत ने उसे उसकी मंजिल तक पहुंचाया।